फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और पाइए हमारे वीडियो की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले अपने फ़ोन पर। वीडियो अपलोड होते ही आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले, इसके लिए इस बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं परी एक बार फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक नए वीडियो और एक नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसी बीमारी का घरेलू उपचार लेकर आई हूँ जो बहुत तेज़ी से हमारे देश में फैल रहा है और वो बीमारी है स्वाइन फ्लू। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को स्वाइन फ्लू से बचने के घरेलू उपाय की जानकारी देने वाली हूँ। घरेलू टिप्स देने से पहले आइए जानते हैं कि क्या है स्वाइन फ्लू। स्वाइन फ्लू नामक बीमारी तेज़ी से पूरी दुनिया में अपने पैर पसार रही है। हाल ही में इस बीमारी ने भारत में भी दस्तक दे दी है। स्वाइन फ्लू का वायरस बहुत ही संक्रामक है। यह एक इंसान से दूसरे इंसान के बीच बहुत तेज़ी से फैलता है। Influenza A swine flu virus के एक प्रकार एच वन एन वन एक संक्रमित व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को फैलता है। स्वाइन फ्लू में 100 डिग्री से ज़्यादा का बुखार आना आम बात है। साथ ही सांस लेने में तकलीफ, नाक से पानी बहना, भूख न लगना, गले में जलन और दर्द, सिर दर्द, जोड़ों में सूजन, उल्टी और डायरिया भी हो सकता है। स्वाइन फ्लू से डरने या घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह लाइलाज बीमारी नहीं है। थोड़ी सी एहतियात बरतकर इस बीमारी पर काबू पाया जा सकता है। स्वाइन फ्लू का असर शरीर पर कमज़ोर रोग प्रतिरोधक क्षमता होने पर सबसे ज़्यादा होता है। स्वाइन फ्लू से वैसे ही बचा जा सकता है जैसे हम साधारण फ्लू या सर्दी जुकाम से बचते हैं। इसलिए इससे बचने और रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए कुछ घरेलू उपाय आपके लिए कारगर साबित हो सकते हैं। आप डॉक्टर द्वारा बताई गई सावधानी अपनाने के साथ यहाँ दिए कुछ घरेलू उपायों को भी अपना सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि किन उपायों को अपनाकर हम अपने आप को स्वाइन फ्लू जैसी संक्रामक बीमारी होने से बचा सकते हैं। तुलसी, भारतीय घरों में तुलसी आसानी से उपलब्ध हो जाती है। तुलसी में मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरस दोनों प्रकार के तत्वों के कारण यह सबसे लाभकारी जड़ी बूटी मानी जाती है। यह किसी की भी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा सकती है, इसलिए ऐसा तो नहीं कहा जा सकता कि यह स्वाइन फ्लू को बिल्कुल ठीक कर देगी, लेकिन H one N one virus से लड़ने में निश्चित रूप से सहायक हो सकती है। तुलसी से लाभ पाने का सबसे आसान तरीका है कि हर रोज़ इसकी पांच अच्छी तरह से धुली हुई पत्तियों का इस्तेमाल करें।
कपूर। स्वाइन फ्लू से बचाव के लिए कपूर का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। वयस्क चाहें तो कपूर की गोली को पानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं बच्चों को इसका पाउडर आलू अथवा केले के साथ मिलाकर देना चाहिए। लेकिन कपूर के सेवन के बारे में इस बात का ध्यान रखें कि कपूर का रोज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। महीने में एक या दो बार ही इसका इस्तेमाल पर्याप्त है। आप चाहें तो कपूर को अपने रुमाल में बांध कर रख सकते हैं और थोड़ी थोड़ी देर में इसे सूंघ कर आप स्वाइन फ्लू से होने वाले संक्रमण से बच सकते हैं। गिलोय। गिलोय देश भर में बहुतायत में मिलने वाली एक दिव्य औषधि है। इसका काढ़ा बनाने के लिए इसकी एक फुट लंबी शाखा को लेकर तुलसी की पाँच छः पत्तियों के साथ 10 से 15 मिनट तक उबालना चाहिए। ठंडा होने पर इसमें थोड़ी काली मिर्च, मिश्री, सेंधा नमक अथवा काला नमक मिलाएँ। यह औषधि आपकी रोग प्रतिरोधक शक्ति को चमत्कारिक ढंग से बढ़ा देती है। साथ ही गिलोय हर तरह के बुखार में कारगर होता है। यदि यह पौधा आपको अपने आसपास नहीं मिलता है तो किसी आयुर्वेद की दुकान से आप इसे ले सकते हैं। लहसुन। लहसुन में भी मौजूद एंटीवायरल गुण रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करने में मदद करते हैं। इसके लिए आप लहसुन की दो कलियाँ रोज़ सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ लेना शुरू कर दीजिए। इससे रोग प्रतिरोधक शक्ति में इजाफा होता है। एलोवेरा। एलोवेरा एक ऐसी लोकप्रिय जड़ी बूटी है जो आपके भीतर फ्लू से लड़ने की क्षमता बढ़ाती है। इसका इस्तेमाल दवाइयों तथा सौंदर्य प्रसाधनों में किया जाता है। इसके अलावा एलोवेरा व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी मदद करता है। एलोवेरा जेल की एक चम्मच पानी के साथ इस्तेमाल करने से न सिर्फ त्वचा को खूबसूरत बनाया जा सकता है, बल्कि यह स्वाइन फ्लू के असर को कम करने में कारगर साबित होता है। विटामिन सी आमतौर पर माना जाता है कि सर्दी से बचने का सबसे बेहतर तरीका विटामिन सी का इस्तेमाल है, जो कि स्वाइन फ्लू के लिए भी कारगर साबित होता है। इसलिए अपने आहार में विटामिन सी को शामिल करें। विटामिन सी सभी प्रकार के खट्टे फलों जैसे नींबू, आंवला, अंगूर, संतरा आदि में भरपूर मात्रा में पाया जाता है। हल्दी। सालों से हल्दी का उपयोग सौंदर्य प्रसाधन के अलावा सर्दी खांसी को दूर करने के लिए भी किया जाता रहा है। हल्दी में अनिवार्य तेल और हल्दी को रंग देने वाला पदार्थ करक्यूमिन होता है। करक्यूमिन में कई औषधीय गुण होते हैं। इसके अलावा हल्दी का सबसे बड़ा गुण यह है कि ऊँचे तापमान पर गर्म करने के बाद भी इसके औषधीय गुण नष्ट नहीं होते हैं। जानकारों के अनुसार गुनगुने दूध में हल्दी मिलाकर पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा होता है और रोज़ाना एक गिलास दूध में थोड़ी सी पिसी हल्दी मिलाकर पीने से स्वाइन फ्लू का असर कम होने लगता है। फ्रेंड्स, देखा आपने कितने आसान और घरेलू उपाय करके आप खुद को होने वाली इस बीमारी से बचा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ इन उपायों को अपनाकर अपना व अपने परिवार का ख्याल रखिए। साथ ही इस वीडियो को शेयर करके मेरे इस नेक काम में अपना सहयोग दीजिए। जितने भी आपके परिचित हैं उन सभी तक यह जानकारी पहुंचाकर उन्हें भी स्वस्थ रहने में मदद कीजिए। स्वस्थ रहेगा इंडिया, तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। फ्रेंड्स, जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही एक नए वीडियो व ऐसी ही एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।